जब मेहनत तुमने की है तो फल भी तुम्हें जरूर मिलेगा पर इतनी जल्दी भी नहीं जितना जल्दी तुमने सूचा है क्योंकि हमेशा बड़ा बदलाव जादा वक्त मांगता है बार बार मिल रही और सफलताओं से निकलने के लिए अपने तरीके बदलो इरादे नहीं इनसान में सक्ति की कमी नहीं होती बस कमी होती है तो वो संकल्प की और सबसे पहले तो पच्ताना छोड़ दो फिर कुछ ऐसा करके दिखाओ कि तुम्हें छोडने वाले पस्ता है क्योंकि जिनके इरादे साफ होते हैं लोग अक्सर उनकी खिलाफी होते हैं अगर लोग अच्छाई को आपकी कमजोरी समझने लगे तो भी कम न कर क्योंकि ये उनकी गलती है आपकी नहीं दोस्तों जिनके उपर जिम्यदारियों का बोज होता है ना उन्हे न तूटने का हक होता है और ना ही रूठने का हक किनारे पर खारा जहाज सबसे सुरक्षित तो होता है लेकिन क्या जहाज इसलिए बना है कि वो किनारे पर खारा रहे हैं। नहीं न? इसलिए दोस्तों जिंदगी में चुनोतियों लेने की ताकत ही आपकी सफलता को तै करते हैं। ये तो करवा सच है कि गरीब से करीब का रिस्ता भी छोपाने लगते हैं लोग। और अमीर से दूर का रिस्ता भी बढ़ा जढ़ा के बोलते हैं। दोस्तों मेरी एक सला है कि चाहे कितना भी कमा लो लेकिन कभी घमड मत करना। क्योंकि सतरंज का खेल खत्म होते ही राजा और मोहरे एक ही डिबे में रख दिये जाते हैं। और क्या खूब कहा है किसी ने कि खुद से बहस करोगे तो सारे सवालों का जबाब मिल जाएगा। और अगर दूसरों से बहस करोगे तो और नए ने सवाल क्रियेट हो जाएंगे। जब इंसान अपनी गलती का वकील और दूसरों की गलती का जज़ बन जाता है तब फैसले नहीं फासले हो जाते हैं और घमंड के अंदर भी सबसे बुरी बात यहीं होती है कि वो आपको कभी भी महसूस ही नहीं होने देगा कि आप गलत हो और इसलिए मंजिर पाना तो दूर की बात है गुरूर में रहोगे तो रास्ते भी नहीं देख पाओगे ये जिन्दगी है दोस्त उलजोगे नहीं तो सुलजोगे कैसे और विखरोगे नहीं तो निखरोगे कैसे अरे क्यों करते हो भारोसा गैरो पर जब चला ही है तुमें अपने पैरो पर दूसरों को सोता हुआ देख कर भी जो बंदा रात भर लगा रहता है कुछ कर दिखाने के लिए तो वही बंदा एक दिन आगे चल कर इतिहास रच देता है दूसरों से ज़्यादा मेहनत ही आपको दूसरों से ज़्यादा सक्सेस्फल बनाएगी वक्त कभी भी गोंगा नहीं होता बस मौन होता है वक्त आने पर बता देता है कि किसका कौन है और नाम एक दिन में नहीं बनता लेकिन ठाल लो तो एक ना एक दिन जरूर बनता है इस वीडियो को कौन सा पार्ट अपको अच्छा लगा कमेंट सक्षन में हमें जरूर बताएगा मिलते हैं किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत झाल झाल